नमस्कार, बहुत स्वागत आपका jyotish disha satya ki raah में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend santosh santoshi. दिनांक 5 मार्च, पूरे दिन का हाल। 5 मार्च आपके लिए कितना बड़ा सौगात ले आएगा, 5 मार्च को आप क्या करें, 5 मार्च आपके लिए क्या कुछ देने जा रहा है, ये पूरी जानकारी लेकर के उपस्थित हूं मैं। दो दो तिथियों का समागम रहेगा आज। दो तिथियां नौवीं और दसवीं आपके लिए कितना खास होने जा रही है। इन तिथियों में आज आपके साथ क्या प्लस क्या माइनस होगा, सारी जानकारी आपको देंगे। लेकिन आपको बताएं कि आज को लेकर मात्र 3 दिन बचा है जब आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं महानिशीथ तंत्रोक्त महायज्ञ में भाग लेने के लिए। आप इस अवसर का पूर्ण लाभ लें, इसके लिए हम बार-बार आपसे आग्रह कर रहे हैं। मन पछतई है अवसर बीते, अवसर बीत जाता है तो मन को पश्चाताप होता है। देर मत करिए, तत्क्षण इसका लाभ लीजिए। आइए शुरुआत करते हैं आज का jyotish disha.
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। फाल्गुन माह कृष्ण पक्ष नौमी तिथि सुबह आठ बजकर चार मिनट तक, इसके बाद दसवीं तिथि का उदय। चंद्रमा आज धनु राशि में, नक्षत्र रहेगा मूल, दोपहर तीन बजकर उनसठ मिनट तक, मतलब 4 बजे तक, और उसके बाद मूल नक्षत्र के बाद पूर्वाषाढ़ा। योग रहेगा सिद्धि, तदनुसार दिनांक 5 मार्च दिन मंगलवार। राहुकाल दोपहर 3 से चार बजकर तीस मिनट तक और गुलिक काल का समय रहेगा दोपहर 12 बजे से एक बजकर तीस मिनट तक। राहुकाल नए और शुभ कामों के लिए पूरी तरह से त्याज्य है, इसमें बिल्कुल मत करिएगा। गुलिक काल में आप कोई भी नया और शुभ काम का आरंभ कर सकते हैं, काम आपके बन जाते हैं। तो आइए अब मेष से लेकर मीन तक जान लेते हैं आज के पूरे दिन का हाल, आज की भविष्यवाणी। भविष्यवाणी आरंभ करें, लेकिन बता दें आपको कि आप हमसे आज और कल 2 दिन इंदौर में मिल सकते हैं। इंदौर में मिलने के लिए कार्यालय के नंबर पर आप बस केवल इंदौर अपॉइंटमेंट लिख करके भेजिए, अपॉइंटमेंट आपका बुक हो जाएगा। शुरुआत करते हैं आज के भविष्यवाणी का। सबसे पहले मेष राशि।
केतु और शुक्र का नक्षत्र है। चंद्रमा धनु राशि में पूरे दिन, शरीर बृहस्पति का और आत्मा केतु की। मेष वालों के लिए आज का दिन बड़ा उद्वेलित दिन कहा जाएगा। उद्वेलन कहते हैं विचलन को, बेचैनी को। मानसिक परेशानी रहेगी, पढ़ाई नहीं हो पाएगी। व्यापार कमोबेश प्लस माइनस होते हुए ठीक हो जाएगा, बिजनेस में परेशानी नहीं है। प्राइवेट सेक्टर को लेकर के बहुत उतार चढ़ाव बनेगा। सरकारी क्षेत्र आज उत्थान दे रहा है, यात्रा का सुखद लाभ होगा। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के प्रति भावनात्मक विचारों की कमी रहेगी आज, स्थिति अच्छी नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन सांस की दिक्कत और स्किन प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग अपने हाथों से किसी छोटे बच्चे को कुछ खाने पीने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आज लाल, भाग्य प्रतिशत बावन। वृषभ राशि, दिनांक पाँच मार्च। उतार चढ़ाव बढ़ रहा है, पढ़ाई आज रुक रुक कर होगी। व्यापार बहुत अनुकूल है, बिजनेस में लाभ होगा। प्राइवेट सेक्टर वालों को आज यात्रा का लाभ होगा। सरकारी क्षेत्र में किसी मित्र की मदद आज आपको मिलने वाली है। दाम्पत्य जीवन, पत्नी के विचार आज मैच कर जाएंगे। स्वास्थ्य के मामले में आज घुटने की तकलीफ हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज भगवान विष्णु का ध्यान करें। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत तिरपन। मिथुन राशि, चंद्रमा आज सप्तम भाव में है। पढ़ाई को लेकर के आज सावधानी बरतने की आवश्यकता है। अन्य कार्यों में मन ज़्यादा लगेगा। व्यापार के लिए आज रिस्क लिया जा सकता है। प्राइवेट सेक्टर वालों को आज नई नौकरी के लिए प्रयास सफल होता हुआ दिखेगा। वर्तमान समय में जहां काम कर रहे हैं वहां का माहौल थोड़ा आपके अगेंस्ट जा रहा है। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए स्थितियां अनुकूल रहेंगी, लेकिन दाम्पत्य जीवन आज गजब का सुखद एहसास कराएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज पेट की समस्या और जुकाम खांसी की शिकायत होगी। प्रयोग मिथुन राशि वालों को आज भगवान गणेश को एक सुपारी अर्पित करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। कर्क राशि, चंद्रमा की स्थिति आज के दिन छठे भाव में है। शिक्षा के लिए यह अनुकूलता नहीं है, पढ़ाई में कई तरह से आपको परेशानी होगी। व्यापार अनुकूल रहेगा, बिजनेस में आपको आज मजबूती मिलेगी, ऊंचाई छुएंगे। प्राइवेट सेक्टर कुछ इधर उधर से आपको उलझाएगा, समझदारी का परिचय दें। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को संवारने में आपको मेहनत नहीं करना है, दोस्त की मदद अवश्य लीजिएगा। दाम्पत्य जीवन की स्थिति में आज किसी बाहरी व्यक्ति का हस्तक्षेप होगा, एक दूसरे के प्रति आज कुछ कमियां नजर आ रही हैं। लव लाइफ, लव rashifal में पहुंचिए। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन कर्क राशि वालों को डाइजेशन की समस्या और माइग्रेन की समस्या हो सकती है, सर में दर्द भारीपन बना रहेगा। क्या उपाय करना है आज कर्क वालों को? तीन पौधों में जल दे दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आसमानी, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। सिंह राशि, आइए पंचम में चलते हैं। पंचम भाव बड़ा प्यारा भाव होता है। स्थितियां आपके लिए कुछ अलग जोन में आपको लेके जाएंगी, अलग जोन में लेके जा रही हैं। अचानक से किसी विचार में कौंध करके शिक्षा से विमुखता रहेगी, पढ़ाई नहीं हो पाएगी। व्यापार में उतार चढ़ाव बढ़ेगा, अकस्मात किसी उलझन में फंस सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए रिस्क लेना भारी पड़ेगा आज, जहां है वहीं टिके रहें। Over smartness, over thinking, over कुछ भी आज ठीक नहीं है। सरकारी क्षेत्र संतुलन में रहेगा, गवर्नमेंट सेक्टर आपको परेशान नहीं कर रहा है। आज सिंह राशि वालों को अवसर मिलेगा। दाम्पत्य जीवन, संतान का सुख मिल रहा है, ससुराल से रिश्ते को मधुर कर सकते हैं। लव लाइफ थोड़ा सा उलझा रहा है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन पेट की समस्या और दांतों की तकलीफ हो सकती है। क्या उपाय करना है सिंह राशि वालों को? सामान्य जल लेकर अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए केसरिया, भाग्य प्रतिशत बावन। बात करेंगे अब हम कन्या राशि की। संतुलन बना हुआ है, पढ़ाई की स्थिति अच्छी है, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं। व्यापार कुछ बहुत अनुकूल रहेगा, बिजनेस में अवसर अच्छे मिलेंगे। यात्रा का लाभ होगा आज, व्यापारिक यात्रा कर सकते हैं, प्रॉपर्टी की लाभ की संकेत भी हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छा परिणाम दिखाएगा। सरकारी क्षेत्र को साधने का प्रयास करें, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए कुछ बेहतर कर रहा है।
दाम्पत्य जीवन में आज स्त्री के लिए विशेष कष्ट का समय रहेगा। कन्या राशि, पति के साथ मनमुटाव की स्थिति बन रही है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन हार्ट की प्रॉब्लम और ब्लड प्रेशर वगैरह की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है आज? हल्दी का तिलक अपने मस्तक पर सुशोभित करें। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत छप्पन। तुला राशि, अनावश्यक पराक्रम बढ़ाना पड़ेगा आज। पढ़ाई संभव नहीं लग रही है, शिक्षा में उतार चढ़ाव बढ़ेगा। व्यापार की स्थिति को अनुकूल करने के लिए मेहनत जरूर करना होगा। प्राइवेट सेक्टर को आज आप बल दीजिएगा, थोड़ा सा जहां है वहीं पर एक्स्ट्रा एफर्ट करिए। सरकारी क्षेत्र जैसा आपने विचार किया उसी तरह से आपको रिजल्ट मिलेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, अनुकूलता मिलेगी आज। पति पत्नी का तालमेल आज बहुत बेहतरीन रहेगा। घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज तुला राशि वालों को अपने कमर दर्द को संभालना होगा, बहुत दिक्कत करेगी आज। सोल्जर्स में पेन रहेगा। फ्रोजन सोल्जर्स की दिक्कत अगर है तो बहुत दर्द आज झेलेंगे आप। केतु का नक्षत्र है आज, बारहवें में केतु बैठा हुआ है, तो आप समझ सकते हैं कि आज कितना कष्ट का दिन है आपके लिए हेल्थ वाइज। उपाय के तौर पर तुला राशि वालों को आज माँ दुर्गा को प्रणाम करके ओम दुम दुर्गायै नमः इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करना है। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत पचपन। बात करेंगे वृश्चिक राशि की। अनोखा दिन है, अवसर अच्छे मिल रहे हैं, हर कदम पर आपको लाभ हो रहा है, कुछ विशेष फल की प्राप्ति है। पढ़ाई अच्छी चल रही है, शिक्षा में लाभ हो रहा है, व्यापार गजब का धन दे रहा है आज। प्राइवेट सेक्टर वालों को आज मेहनत बढ़ाने पर विशेष लाभ के संकेत हैं। सरकारी क्षेत्र में उतार चढ़ाव बढ़ रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर। दाम्पत्य जीवन अब सेकंड हाउस में कुटुंब भाव में बैठे हुए हैं चंद्रमा, तो आज परिस्थितियां जैसे आपके पक्ष में आ रही हैं, किसी तरह की कमी दिक्कत नहीं है। परिवार में खुशहाली है, सुख समृद्धि है।
स्वास्थ्य के मामले में आज वृश्चिक राशि वालों को कमर दर्द, पेट और किडनी की समस्या बढ़ेगी। उपाय के तौर पर आज माँ जगदम्बा को प्रणाम करके लाल चंदन अपने मस्तक पर सुशोभित कर लें। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत चौवन। बात करेंगे अब धनु राशि की। चंद्रमा आपकी ही राशि में है। पढ़ाई के लिए आज अवसर अच्छे हैं, परेशानियों से बाहर आ रहे हैं। व्यापार की स्थिति को साधने में आपको कामयाबी मिलेगी। प्राइवेट सेक्टर वालों को आज यात्रा का लाभ मिलेगा, नई नौकरी की संभावना है। विदेश से शुभ अवसर की प्राप्ति होगी। सरकारी क्षेत्र में कुछ उतार चढ़ाव बढ़ेगा, मेहनत से ना भागिएगा। दाम्पत्य जीवन बेहद अनुकूल रहेगा। पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा रहेगा, अवसर अच्छे मिलेंगे। लव लाइफ को थोड़ा सा बेहतर करने का प्रयास करें तो चीज़ें आपकी और अनुकूल हो जाएंगी। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन खांसी, जुकाम, बुखार की शिकायत देता है। उपाय के तौर पर आज शिवलिंग पर कच्चा दूध अभिषेक कर दीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज काला, भाग्य प्रतिशत चौवन। मकर राशि, बारहवें का चंद्रमा है। आज बाहरी लोगों से मदद मिलने की संभावनाएं प्रबल हो रही हैं। भाग्यस्थ केतु है। केतु क्यों? केतु महादशा नाथ, सॉरी माफ कीजिएगा, हाँ महादशा भी इसी की चलेगी। पूर्वाषाढ़ नक्षत्र लगने से पहले केतु का नक्षत्र मूल रहेगा। तो आज जो बच्चे पैदा होंगे उनका आज केतु की ही दशा में पैदा होंगे। तो केतु जो है नक्षत्रेश है, ये भाग्य स्थान पे बैठा है मकर राशि में, तो चीज़ें बड़ी अच्छी रहेंगी आज। पढ़ाई बहुत अनुकूल रहेगी आज, शिक्षा में कोई दोष ही नहीं लग रहा है। व्यापार अनुकूलता के साथ चल रहा है, बिजनेस में आपको परेशान नहीं होना है। प्राइवेट सेक्टर को लेकर के आज थोड़ा सजगता अनिवार्य है। सरकारी क्षेत्र को बेहतर करने का प्रयास करिएगा, गवर्नमेंट सेक्टर आप अनुकूल कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन कुछ बहुत बेहतर हो रहा है, पति पत्नी का तालमेल बहुत अच्छा रहेगा, साधने का प्रयास करें। लव लाइफ थोड़ा सा टफ है, जिस पर आपको फोकस करना होगा। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द की शिकायत, किडनी की समस्या और आंखों की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के लिए आज मकर राशि वालों को गुलाब जल लेना है उल्टी हथेली पर और ओम शुम शुक्राय नमः कहते हुए अपने ऊपर छिड़काव करना है। शुभ रंग गुलाबी, भाग्य प्रतिशत पचपन। कुंभ राशि, संतुलन बनाने के लिए मेहनत विशेष करना होगा आज।
एकादश स्थान पे चंद्रमा है, शिक्षा में आज शुभता है, शिक्षा अच्छी तरह से आप कर रहे हैं। व्यापार थोड़ा सा टफ सिचुएशन में है, बिजनेस को साधने का प्रयास करना होगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ इधर उधर से उलझा रहा है। सरकारी क्षेत्र में कुछ मैटर बढ़ेगा। गवर्नमेंट सेक्टर को साधने में आपको मेहनत करना होगा। दाम्पत्य जीवन देखा जाए तो पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा रहेगा, अनुकूलता रहेगी। लव लाइफ को आज बल देने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन किडनी की समस्या दिखाता है कुंभ राशि वालों को। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर आज के दिन कुंभ राशि वालों को भोलेनाथ को रिझाने के लिए दूर्वा लेकर के शिवलिंग पे अर्पित कर दीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। अंतिम राशि मीन, बहुत संतुलित समय है, पढ़ाई में खूब लाभ हो रहा है, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं। व्यापार थोड़ा सा टफ है, बिजनेस पर फोकस करिएगा। प्राइवेट सेक्टर को साधने का प्रयास करें। सरकारी क्षेत्र में इधर उधर की बातें आपको उलझाएंगी। दाम्पत्य जीवन तो बहुत बेहतर रहेगा आज। मीन राशि, भाई सप्तम से चतुर्थ, दसम में चंद्रमा है, तो पत्नी का सुख वृद्धि करेगा। पढ़ाई, पति पत्नी सारी चीज़ें बता दिया है, अब हेल्थ बता देते हैं। हेल्थ में आज चतुर्थ भाव पर चंद्रमा की दृष्टि होने के कारण हेल्थ इशू आएगा। खांसी जुकाम, पेट, डाइजेशन, हृदय गति, ब्लड प्रेशर आदि प्रॉब्लम करेगा। प्रयोग के तौर पर आज माँ दुर्गा को प्रणाम करते हुए लाल पुष्प माँ के चरणों में अर्पित कर दें। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। राशियों की स्थिति के बाद आइए अब चर्चा कर लेते हैं आज के स्पेशल महा खास सक्सेस की की। एक दूर्वा का टुकड़ा सरसों के तेल में छूकर तीन बार सर से उल्टा वारिए और किसी पौधे के नीचे रख दीजिए, काम पूरा हो जाएगा। अब आज का दिनांक पांच मार्च का भाग्याक्षर मेष, धा वृषभ, छोटा आ मिथुन, का कर्क, ना सिंह, ध कन्या, चा तुला, रा वृश्चिक, गा धनु, या मकर, हा कुंभ, पा मीन, जा। नोट कर लें इन्हें चंद्र राशि के अनुसार और अपने पास रख लें।
सादे चौकोर कागज पर लिखना होता है, लाल रंग के इंक वाली कलम से। अब चलते चलते 5 मार्च का आयुष्मान भव है। 5 मार्च को पैदा हुए लोगों को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। 2 लोगों को खाना खिला दीजिएगा और एक बरगद का पौधा अपने हाथों से कहीं लगा दीजिएगा। जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, किसी ज़रूरतमंद को भोजन करके करा के रुद्राभिषेक करवाएं और 5 ब्राह्मण को अपने हाथों से यथोचित सम्मान करके वस्त्र आदि से सुसज्जित करें। आभार व्यक्त करते हैं। आज के दिन आप हमसे इंदौर में मिल सकते हैं, कल भी इंदौर में रहेंगे और परसों नासिक में मिलना हो तो आप जल्दी से अपॉइंटमेंट ले लीजिएगा। आप या आपका कोई मित्र, इष्ट कोई भी अगर आसपास है तो आप समय अवश्य लीजिए। धन्यवाद, नमस्कार, जय श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।